C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छह की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय सात। भिन्न। पृष्ठ एक सौ अड़सठ। सात दशमलव एक शून्य। Bheeno ka yog और व्यवकलन, यानी घटाना। अभी तक हमने प्राकृत संख्याओं, पूर्ण संख्याओं और पूर्णांकों के बारे में अध्ययन किया है। इस अध्याय में हम एक नई प्रकार की संख्याओं का अध्ययन कर रहे हैं, जिन्हें भिन्न कहते हैं। जब भी हमें नई संख्याएँ प्राप्त होती हैं तो हम उन पर संक्रियाएँ करने की सोचते हैं। क्या हम इन्हें जोड़ सकते हैं? यदि हाँ तो कैसे? क्या हम एक संख्या में से दूसरी संख्या निकाल सकते हैं? अर्थात क्या हम एक संख्या में से दूसरी संख्या को घटा सकते हैं? इत्यादि। संख्याओं के बारे में पहले पढ़े हुए गुण क्या इन नई संख्याओं पर लागू होते हैं? इनके नए गुण क्या हैं? हम यह भी देखते हैं कि ये संख्याएँ हमारे दैनिक जीवन में किस प्रकार उपयोगी हैं। इस उदाहरण को देखिए। एक चाय की दुकान वाली अपनी दुकान पर सुबह ढाई लीटर दूध और शाम को डेढ़ लीटर दूध का प्रयोग चाय बनाने में करती है। अपनी दुकान पर वह एक दिन में कितना दूध प्रयोग करती है? अथवा शेखर ने दोपहर के भोजन में दो चपाती खाई और रात्रि के भोजन में डेढ़ चपाती खाई। उसने कुल कितनी चपातियाँ खाईं? स्पष्ट है कि दोनों स्थितियों में भिन्नों को जोड़ने की आवश्यकता है। इनमें से कुछ योग मौखिक रूप से और सरलता से किए जा सकते हैं। प्रयास कीजिए। एक, मेरी माँ ने एक सेब को चार बराबर भागों में बांटा। उन्होंने मुझे दो भाग और मेरे भाई को एक भाग दिया। उन्होंने हम दोनों को कुल सेब का कितना भाग दिया? दो, माँ ने नीलू और उसके भाई से गेहूँ में से कंकड़ बीनने के लिए कहा। नीलू ने कुल कंकड़ों के एक चौथाई कंकड़ बीने और उसके भाई ने भी कुल कंकड़ों के एक चौथाई कंकड़ बीने। दोनों ने मिलकर कुल कंकड़ों की कितनी भिन्न बीनी? तीन, सोहन अपनी अभ्यास पुस्तिका पर कवर चढ़ा रहा था। उसने सोमवार को एक चौथाई भाग पर कवर चढ़ा लिया। मंगलवार को उसने अन्य एक चौथाई भाग पर कवर चढ़ा लिया और शेष बुधवार को। बुधवार को उसने कवर का कौन सा भाग चढ़ाया?
इन्हें कीजिए। अपने मित्रों के साथ ऐसे दस प्रश्न बनाइए और उन्हें हल कीजिए। सात दशमलव दस दशमलव एक, समान भिन्नों का जोड़ना या घटाना। सभी भिन्नों को मौखिक रूप से जोड़ा नहीं जा सकता। हमें यह जानने की आवश्यकता है कि विभिन्न स्थितियों में इन्हें कैसे जोड़ा जाता है और इस प्रक्रिया को सीखने की आवश्यकता है। हम समान भिन्नों के योग से प्रारंभ करते हैं। पृष्ठ एक सौ उनहत्तर। एक सात बाय चार ग्रिड शीट लीजिए। आकृति सात दशमलव एक तीन। इस शीट की प्रत्येक पंक्ति में सात खाने हैं और प्रत्येक स्तंभ में चार खाने हैं। इसमें कुल कितने खाने हैं? इनमें से पाँच खानों में हरा रंग भरिए। हरा क्षेत्र एक पूर्ण की कौन सी भिन्न है? अब शीट के चार खानों में पीला रंग भरिए। पीला क्षेत्र एक पूर्ण की कौन सी भिन्न है? एक पूर्ण की कुल कितनी भिन्न रंग दी गई हैं? क्या इससे स्पष्ट होता है कि पाँच बटा अट्ठाईस जमा चार बटा अट्ठाईस बराबर नौ बटा अट्ठाईस है? और उदाहरणों को देखिए। आकृति सात दशमलव एक चार एक में आकृति का दो चौथाई भाग छायांकित है। इसका अर्थ है कि चार में से दो भाग, अर्थात आकृति का आधा भाग छायांकित है। अर्थात एक बटा चार जमा एक बटा चार बराबर एक जमा एक बटा चार बराबर दो बटा चार बराबर एक बटा दो है। आकृति सात दशमलव एक चार दो को देखिए। आकृति सात दशमलव एक चार दो, एक बटा नौ जमा एक बटा नौ जमा एक बटा नौ बराबर एक जमा एक जमा एक बटा नौ बराबर तीन बटा नौ बराबर एक बटा तीन प्रदर्शित करती है। आपने इन उदाहरणों से क्या सीखा है? हमने सीखा है कि दो या अधिक समान भिन्नों का योग इस प्रकार प्राप्त किया जा सकता है। चरण एक, अंशों को जोड़िए। चरण दो, उभयनिष्ठ या सार्व हर को वही रखिए। चरण तीन, परिणाम को इस रूप में लिखिए। चरण एक का परिणाम बटा चरण दो का परिणाम। आइए इस विधि से तीन बटा पाँच और एक बटा पाँच को जोड़ें। हमें प्राप्त होता है तीन बटा पाँच जमा एक बटा पाँच बराबर तीन जमा एक बटा पाँच बराबर चार बटा पाँच। अब बताओ सात बटा बारह और तीन बटा बारह का क्या योग होगा?
पृष्ठ 170। प्रयास कीजिए। एक, आकृतियों की सहायता से जोड़िए। एक, एक बटा आठ जमा एक बटा आठ। दो, दो बटा पाँच जमा तीन बटा पाँच। तीन, एक बटा बारह जमा एक बटा बारह जमा एक बटा बारह। दो, एक बटा बारह जमा एक बटा बारह को जोड़ने पर हम क्या प्राप्त करते हैं? आप चित्र रूप में इसे कैसे दर्शा सकते हो? कागज मोड़ने की क्रिया द्वारा कैसे दर्शाया जा सकता है? तीन, प्रश्न एक और दो जैसे पांच और प्रश्न बनाइए। अपने मित्रों के साथ उन्हें हल कीजिए। Shesh Gyat karna. शर्मिला के पास एक केक का पांच बटा छह भाग था। उसने केक का दो बटा छह भाग अपने छोटे भाई को दे दिया। उसके पास कितना केक बचा? एक आकृति से इस स्थिति को सरलता से स्पष्ट किया जा सकता है। ध्यान दीजिए कि यहां समान भिन्न हैं। आकृति सात दशमलव एक पांच। हम प्राप्त करते हैं पांच बटा छह घटा दो बटा छह बराबर पांच घटा दो बटा छह बराबर तीन बटा छह अर्थात एक बटा दो। क्या यह समान भिन्नों को जोड़ने जैसी विधि नहीं है? इस प्रकार हम दो समान भिन्नों का अंतर निम्न प्रकार से ज्ञात कर सकते हैं। चरण एक, बड़े अंश में से छोटे अंश को घटाइए। चरण दो, उभयनिष्ठ हर को वहीं रखिए। चरण तीन, भिन्न को इस रूप में लिखिए। चरण एक का परिणाम बटा चरण दो का परिणाम। क्या अब हम तीन बटा दस में से आठ बटा दस को घटा सकते हैं? प्रयास कीजिए। एक, सात बटा आठ और तीन बटा आठ का अंतर ज्ञात कीजिए। दो, मां ने एक गुड़ की पट्टी गोल आकृति में बनाई। उसने उसे पांच बराबर भागों में विभाजित किया। सीमा ने उसमें से एक टुकड़ा खा लिया। यदि मैं एक अन्य टुकड़ा खा लूं तो कितनी गुड़ की पट्टी शेष रहेगी? पृष्ठ एक सौ इकहत्तर। तीन, मेरी बड़ी बहन ने एक तरबूज को सोलह बराबर भागों में विभाजित किया। मैंने इसके सात टुकड़े खा लिए। मेरे मित्र ने चार टुकड़े खाए। हमने मिलकर कुल कितना तरबूज खाया? मैंने अपने मित्र से कितना अधिक तरबूज खाया? कितना तरबूज शेष रह गया?
चार। इसी प्रकार के पाँच प्रश्न और बनाइए और अपने मित्रों के साथ इन्हें कीजिए। प्रश्नावली सात दशमलव पाँच। एक, निम्न भिन्नों को योग या घटाने के उचित रूप में लिखिए। दो, हल कीजिए। ए, एक बटा अठारह जमा एक बटा अठारह। बी, आठ बटा पंद्रह जमा तीन बटा पंद्रह। सी, सात बटा सात घटा पाँच बटा सात। डी, एक बटा बाईस जमा इक्कीस बटा बाईस। ई, बारह बटा पंद्रह घटा सात बटा पंद्रह। एफ, पाँच बटा आठ जमा तीन बटा आठ। जी, एक घटा दो बटा तीन। एक बराबर तीन बटा तीन। एच, एक बटा चार जमा शून्य बटा चार। आई, तीन घटा बारह बटा पाँच। तीन। शुभम ने अपने कमरे की दीवार के दो तिहाई भाग पर पेंट किया। उसकी बहन माधवी ने उसकी सहायता की और उस दीवार के एक तिहाई भाग पर पेंट किया। उन दोनों ने मिलकर कुल कितना पेंट किया? चार। रिक्त स्थानों को भरिए। ए, सात बटा दस घटा डैश बराबर तीन बटा दस। बी, डैश घटा तीन बटा इक्कीस बराबर पाँच बटा इक्कीस। सी, डैश घटा तीन बटा छः बराबर तीन बटा छः। डी, डैश जमा पाँच बटा सत्ताईस बराबर बारह बटा सत्ताईस। पृष्ठ एक सौ बहत्तर। पाँच। जावेद को संतरों की एक टोकरी का पाँच बटा सात भाग मिला। टोकरी में संतरों का कितना भाग शेष रहा? सात दशमलव दस दशमलव दो। भिन्नों का जोड़ना और घटाना। हम समान भिन्नों को जोड़ना और घटाना सीख चुके हैं। जिन भिन्नों के हर समान नहीं हैं, उन्हें जोड़ना और घटाना भी कठिन नहीं है। जब भिन्नों को जोड़ना और घटाना हो तो हमें पहले दी हुई भिन्नों को समान हरों वाली भिन्नों में बदलना चाहिए और फिर आगे बढ़ना चाहिए। एक बटा पाँच में क्या जोड़ने पर एक बटा दो प्राप्त होता है? इसका अर्थ है कि वांछित संख्या प्राप्त करने के लिए एक बटा दो में से एक बटा पाँच को घटाया जाए। चूँकि एक बटा पाँच और एक बटा दो असमान भिन्न हैं, इसलिए घटाने के लिए पहले हम इन्हें समान हरों वाली भिन्नों में बदलते हैं।
एक बटा दो और एक बटा पाँच की समान हर वाली तुल्य भिन्न क्रमशः पाँच बटा दस और दो बटा दस हैं। यह इसलिए है क्योंकि एक बटा दो बराबर एक गुणा पाँच बटा दो गुणा पाँच बराबर पाँच गुणा दस और एक बटा पाँच बराबर एक गुणा दो बटा पाँच गुणा दो बराबर दो गुणा दस है। अतः एक बटा दो घटा एक बटा पाँच बराबर पाँच बटा दस घटा दो बटा दस बराबर पाँच घटा दो बटा दस बराबर तीन बटा दस। उदाहरण आठ। पाँच बटा छह में से तीन बटा चार को घटाइए। हल, हमें समान हर वाली तीन बटा चार और पाँच बटा छह के तुल्य भिन्न बनाने की आवश्यकता है। यह हर चार और छह का ल स है, जो बारह है। अतः पाँच बटा छह घटा तीन बटा चार बराबर पाँच गुणा दो बटा छह गुणा दो घटा तीन गुणा तीन बटा चार गुणा तीन बराबर दस बटा बारह घटा नौ बटा बारह बराबर एक बटा बारह। उदाहरण नौ। दो बटा पाँच और एक बटा तीन को जोड़िए। हल, पाँच और तीन का ल स पंद्रह है। अतः दो बटा पाँच जमा एक बटा तीन बराबर दो गुणा तीन बटा पाँच गुणा तीन जमा एक गुणा पाँच बटा तीन गुणा पाँच बराबर छह बटा पंद्रह जमा पाँच बटा पंद्रह बराबर ग्यारह बटा पंद्रह। उदाहरण दस। सरल कीजिए। तीन बटा पाँच घटा सात बटा बीस। हल, पाँच और बीस का ल स बीस है। पृष्ठ एक सौ तिहत्तर। अतः तीन बटा पाँच घटा सात बटा बीस बराबर तीन गुणा चार बटा पाँच गुणा चार घटा सात बटा बीस बराबर बारह बटा बीस घटा सात बटा बीस बराबर बारह घटा सात बटा बीस बराबर पाँच बटा बीस बराबर एक बटा चार। प्रयास कीजिए। एक, दो बटा पाँच और तीन बटा सात को जोड़िए। दो, पाँच बटा सात में से दो बटा पाँच को घटाइए। हम मिश्रित भिन्नों को किस प्रकार जोड़ते या घटाते हैं? मिश्रित भिन्नों को या तो एक पूर्ण भाग और एक उचित भिन्न के जोड़ के रूप में लिखा जा सकता है, या पूर्ण रूप से एक अनुचित भिन्न यानी विषय भिन्न के रूप में। मिश्रित भिन्नों को जोड़ने या घटाने की एक विधि यह है कि पूर्ण भागों और भिन्नीय भागों पर संक्रियाएँ अलग-अलग की जाएँ, तथा दूसरी विधि यह है कि इन्हें पहले अनुचित भिन्नों में बदल लिया जाए और फिर इन्हें सीधे जोड़ा या घटाया जाए। उदाहरण ग्यारह।
दो चार बटा पाँच और तीन पाँच बटा छह को जोड़िए। हल। दो चार बटा पाँच जमा तीन पाँच बटा छह बराबर दो जमा चार बटा पाँच जमा तीन जमा पाँच बटा छह बराबर पाँच जमा चार बटा पाँच जमा पाँच बटा छह। अब चार बटा पाँच जमा पाँच बटा छह बराबर चार गुणा छह बटा पाँच गुणा छह जमा पाँच गुणा पाँच बटा छह गुणा पाँच। चूँकि पाँच और छह का लस बराबर तीस बराबर चौबीस बटा तीस जमा पच्चीस बटा तीस बराबर उनचास बटा तीस बराबर तीस जमा उन्नीस बटा तीस बराबर एक जमा उन्नीस बटा तीस। इस प्रकार पाँच जमा चार बटा पाँच जमा पाँच बटा छह बराबर पाँच जमा एक जमा उन्नीस बटा तीस बराबर छह जमा उन्नीस बटा तीस बराबर छह उन्नीस बटा तीस। अतः दो चार बटा पाँच जमा तीन पाँच बटा छह बराबर छह उन्नीस बटा तीस। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। क्या आप इस प्रश्न को हल करने की कोई अन्य प्रक्रिया ज्ञात कर सकते हैं? उदाहरण बारह। चार दो बटा पाँच घटा दो एक बटा पाँच ज्ञात कीजिए। पृष्ठ एक सौ चौहत्तर। हल। पूर्ण संख्या चार और दो तथा भिन्नात्मक संख्या दो बटा पाँच और एक बटा पाँच को अलग अलग घटाया जा सकता है। ध्यान दीजिए कि चार दो से बड़ी है और दो बटा पाँच एक बटा पाँच से बड़ी है। अतः चार दो बटा पाँच घटा दो एक बटा पाँच बराबर कोष्ठकों में चार घटा दो जमा कोष्ठकों में दो बटा पाँच घटा एक बटा पाँच बराबर दो जमा एक बटा पाँच बराबर दो एक बटा पाँच। उदाहरण तेरह। सरल कीजिए। आठ एक बटा चार घटा दो पाँच बटा छह। हल। यहाँ आठ दो से बड़ी है और एक बटा चार पाँच बटा छह से बड़ी है। इस प्रश्न को निम्न प्रकार हल कर सकते हैं। आठ एक बटा चार बराबर कोष्ठकों में आठ गुणा चार जमा एक बटा चार बराबर तैंतीस बटा चार और दो पाँच बटा छह बराबर दो गुणा छह जमा पाँच बटा छह बराबर सत्रह बटा छह। अब तैंतीस बटा चार घटा सत्रह बटा छह बराबर तैंतीस गुणा तीन बटा बारह घटा सत्रह गुणा दो बटा बारह। चूँकि चार और छह का लस बारह है, बराबर निन्यानवे घटा चौंतीस बटा बारह बराबर पैंसठ बटा बारह बराबर पाँच पाँच बटा बारह। प्रश्नावली सात दशमलव छः। एक, हल कीजिए। ए, दो बटा तीन जमा एक बटा सात, बी, तीन बटा दस जमा सात बटा पंद्रह, सी, चार बटा नौ जमा दो बटा सात, डी, पाँच बटा सात जमा एक बटा तीन, ई, दो बटा पाँच जमा एक बटा छः, एफ, चार बटा पाँच जमा दो बटा तीन, जी, तीन बटा चार घटा एक बटा तीन, एच, पाँच बटा छः घटा एक बटा तीन, आई, दो बटा तीन जमा तीन बटा चार जमा एक बटा दो, जे, एक बटा दो जमा एक बटा तीन जमा एक बटा छः, के, एक एक बटा तीन जमा तीन दो बटा तीन, एल, चार दो बटा तीन जमा तीन एक बटा चार, एम, सोलह बटा पाँच घटा सात बटा पाँच, एन, चार बटा तीन घटा एक बटा दो। दो। सरिता ने दो बटा पाँच मीटर रिबन खरीदा और ललिता ने तीन बटा चार मीटर। दोनों ने कुल कितना रिबन खरीदा? पृष्ठ एक सौ पिछहत्तर। तीन। नैना को केक का एक एक बटा दो भाग मिला और नजमा को एक एक बटा तीन भाग। दोनों को केक का कितना भाग मिला? चार। रिक्त स्थान भरिए। ए डैश घटा पाँच बटा आठ बराबर एक बटा चार, बी डैश घटा एक बटा पाँच बराबर एक बटा दो, सी एक बटा दो घटा डैश बराबर एक बटा छः। पाँच। योग व्यवकलन तालिका को पूरा कीजिए। यहाँ दो तालिकाएं दी गई हैं। छह सात बटा आठ मीटर तार के दो टुकड़े हो जाते हैं। इनमें से एक टुकड़ा एक बटा चार मीटर है। दूसरे टुकड़े की लंबाई क्या है? सात। नंदिनी का घर उसके स्कूल से नौ बटा दस किलोमीटर दूर है। वह कुछ दूरी पैदल चलती है और फिर आधा किलोमीटर की दूरी बस द्वारा तय करके स्कूल पहुंचती है। वह कितनी दूरी पैदल चलती है? आठ। आशा और सैमुअल के पास एक ही माप की पुस्तक रखने वाली दो अलमारियां हैं। आशा की अलमारी पुस्तकों से पाँच बटा छह भाग भरी है और सैमुअल की अलमारी पुस्तकों से दो बटा पाँच भाग भरी है। किसकी अलमारी अधिक भरी हुई है और कितनी अधिक?
नौ। जयदेव स्कूल के मैदान का दो एक बटा पाँच मिनट में चक्कर लगा लेता है। राहुल इसी कार्य को करने में सात बटा चार मिनट का समय लेता है। इसमें कौन कम समय लेता है और कितना कम? हमने क्या चर्चा की? एक, ए, एक भिन्न ऐसी संख्या है जो एक पूर्ण के एक भाग को निरूपित करती है या Sankhya Rekha पर संक्रियाओं को निरूपित करती है। पूर्ण एक अकेली वस्तु भी हो सकती है और वस्तुओं का समूह भी। पृष्ठ 176। बी, किसी स्थिति में गिने हुए भागों को भिन्न में व्यक्त करने के लिए यह आवश्यक है कि उसके सभी भाग बराबर हों। दो, भिन्न पाँच बटा सात में पाँच अंश तथा सात भिन्न का हर कहलाता है। तीन, भिन्नों को Sankhya Rekha पर भी दर्शाया जा सकता है। प्रत्येक भिन्न के लिए Sankhya Rekha पर एक निश्चित बिंदु होता है। चार, एक उचित भिन्न में अंश हर से छोटा होता है और विषम भिन्न में हर हमेशा अंश से बड़ा होता है। विषम भिन्न को एक पूर्ण और एक भाग के रूप में भी लिखा जा सकता है। इस स्थिति में यह भिन्न मिश्रित कहलाती है। पांच, दो भिन्न तुल्य भिन्न कहलाती हैं यदि वे समान मात्रा को निरूपित करती हों। प्रत्येक उचित या विषम भिन्न की अनेक तुल्य भिन्न होती हैं। एक दी हुई भिन्न की तुल्य भिन्न निकालने के लिए हम भिन्न के अंश तथा हर दोनों को समान शून्येतर संख्या से गुणा या भाग कर सकते हैं। छह, एक भिन्न अपने सरलतम रूप यानी न्यूनतम में होगी यदि उसके अंश तथा हर में एक के अलावा कोई दूसरा उभयनिष्ठ गुणनखंड न हो। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छह की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.